चैप्टर हमारा क्या है? Chemical bonding. तो chemical bonding में आज हम लोग दोस्त इंटरमोलिकुलर फोर्स के बारे में पढ़ेंगे। एक कंपाउंड में मॉलिक्यूल के बीच लगने वाला आकर्षण और प्रतिकर्षण के बल को क्या बोलते हैं? इंटरमोलिकुलर फोर्स। इंटरमोलिकुलर फोर्स ही हमारा क्या है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। चार्ज की वजह से लगने वाला फोर्स को क्या बोलते हैं? Electrostatic force. इंटरमोलिकुलर फोर्स के प्रकार, तो इंटरमोलिकुलर फोर्स तीन टाइप का, पहला Hydrogen bonding, दूसरा डायपोल डायपोल इंटरेक्शन चाहे डायपोल डायपोल फोर्स, तीसरा हमारा क्या? Van der Waals force. Van der Waals force का दूसरा नाम है लंदन फोर्स चाहे डिस्पर्सन फोर्स। पोलर मॉलिक्यूल के बीच बनता है हाइड्रोजन बॉन्ड, यह एक तरह का chemical bond नहीं है। Hydrogen bonding होने के लिए शर्त, हाइड्रोजन जुड़ा हुआ होना चाहिए मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव आइटम, जिसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का वैल्यू ज़्यादा हो। कौन कौन होना चाहिए? फ्लोरीन, ऑक्सीजन या नाइट्रोजन। फ्लोरीन, ऑक्सीजन या नाइट्रोजन। फ्लोरीन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू चार होता है, ऑक्सीजन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू तीन पॉइंट पाँच होता है और नाइट्रोजन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू थ्री होता है। इसको बोलते हैं हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव आइटम चाहे more electronegative item. Fluorine, oxygen, nitrogen के पास कम से कम एक लोन पेयर होना चाहिए। हाइड्रोजन के आगे भी फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन होना चाहिए और हाइड्रोजन के सॉरी हाइड्रोजन के आगे फ्लोरीन, ऑक्सीजन चाहे नाइट्रोजन होना चाहिए और हाइड्रोजन के पीछे भी फ्लोरीन होना चाहिए, चाहे ऑक्सीजन होना चाहिए, चाहे नाइट्रोजन होना चाहिए। तो यहाँ बनने वाला बॉन्ड हमारा क्या होगा? Hydrogen bond. ये क्या? वाटर मॉलिक्यूल। तो हाइड्रोजन के आगे भी हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव आइटम होना चाहिए और हाइड्रोजन के पीछे भी हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव आइटम। तो हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू टू पॉइंट वन होता है और ऑक्सीजन का थ्री पॉइंट फाइव। तो इलेक्ट्रॉन को पुल किया, पार्शियल नेगेटिव और पार्शियल पॉजिटिव, पार्शियल नेगेटिव और पार्शियल पॉजिटिव। यहाँ पॉजिटिव चार्ज, यहाँ नेगेटिव चार्ज है, तो टू अपोजिट चार्ज के अट्रैक्शन की वजह से बनने वाला बॉन्ड क्या है? Hydrogen bond. ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर होता है, एक हाइड्रोजन बॉन्ड यहाँ बना और एक हाइड्रोजन बॉन्ड फिर यहाँ बन गया। ये हमारा क्या? अमोनिया। दूसरा मॉलिक्यूल क्या है? वाटर का मॉलिक्यूल। तो हाइड्रोजन के पीछे भी हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव आइटम है और हाइड्रोजन के आगे भी हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव आइटम है। तो यहाँ बनने वाला बॉन्ड क्या होगा? Hydrogen bond. Hydrogen bond को डॉटेड लाइन से दिखाते हैं क्योंकि डॉटेड लाइन क्या है? एक तरह का वीक बॉन्ड है। Hydrogen bond हमारा वीक बॉन्ड, इसलिए उसको डॉटेड लाइन से दिखाते हैं। ये हमारा हो गया इथाइल अल्कोहल और ये है हमारा वाटर मॉलिक्यूल।
तो ऑक्सीजन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू 3.5 और हाइड्रोजन का 2.1 है। ऑक्सीजन के इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पार्शियल नेगेटिव चार्ज डेवलप हो गई, यहाँ पर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो गई। इसी तरह का चार्ज यहाँ पार्शियल पॉजिटिव और यहाँ पार्शियल नेगेटिव चार्ज डेवलप हो गया। टू अपोजिट चार्ज के अट्रैक्शन की वजह से बनने वाला बॉन्ड को क्या बोलते हैं? Hydrogen bond. Hydrogen bond के प्रकार। हाइड्रोजन बॉन्ड दो प्रकार के होते हैं। पहला क्या है? इंट्रामोलिकुलर Hydrogen bonding, यह एक सिंगल मॉलिक्यूल में बनता है। एग्जाम्पल हो गया ऑर्थोनाइट्रोफिनोल, तो ये हमारा हो गया फिनोल। फिनोल के ऑर्थो पोजीशन में अगर नाइट्रो ग्रुप लगा हो तो उसको बोलते हैं ऑर्थोनाइट्रोफिनोल। तो फिनोल से जुड़ा हुआ हाइड्रोक्सी ग्रुप और यहाँ पर क्या जुड़ा हुआ ये nitro group, N double bond O single bond O. ये बॉन्ड हमारा वो क्या है? कोऑर्डिनेट बॉन्ड, नेगेटिव चार्ज यहाँ टेल गया था पॉजिटिव चार्ज। हाइड्रोजन के पीछे भी हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव आइटम है और हाइड्रोजन के आगे भी हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव आइटम है, तो यहाँ बनने वाला बॉन्ड क्या होगा? Hydrogen bond. लेकिन हाइड्रोजन बॉन्ड सेम मॉलिक्यूल में बन रहा है, इसलिए इसको बोलते हैं इंट्रा मॉलिक्यूलर Hydrogen bonding. एक ऐसा हाइड्रोजन बॉन्ड जो सेम मॉलिक्यूल में बनता है उसको बोलते हैं intramolecular hydrogen bonding. Intermolecular hydrogen bonding, दो मॉलिक्यूल के बीच बनने वाला बॉन्ड को क्या बोलते हैं? Intermolecular hydrogen bonding. ये हमारा हो गया वाटर का मॉलिक्यूल, ये हो गया अमोनिया का मॉलिक्यूल। ऑक्सीजन का इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम ज़्यादा है तो पार्शियल नेगेटिव, हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम कम है तो पार्शियल पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ। नाइट्रोजन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू तीन है तो पार्शियल नेगेटिव, और हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू 2.1 तो पार्शियल पॉजिटिव। तो टू अपोजिट चार्ज के अट्रैक्शन की वजह से बनने वाला बॉन्ड को क्या बोलते हैं? Hydrogen bond. हाइड्रोजन बॉन्ड को डॉटेड लाइन से दिखाते हैं क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्ड हमारा क्या है? वीक बॉन्ड। ये हमारा क्या हो गया? इथेनॉल, और दूसरा मॉलिक्यूल हो गया वाटर मॉलिक्यूल। तो ऑक्सीजन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू ज़्यादा है तो इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को पुल किया तो पार्शियल नेगेटिव, और हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यू कम है तो पार्शियल पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो गया। यहाँ पार्शियल नेगेटिव, यहाँ पार्शियल पॉजिटिव है। टू अपोजिट चार्ज के अट्रैक्शन की वजह से बनने वाला बॉन्ड को क्या बोलते हैं? Hydrogen bond. हाइड्रोजन बॉन्ड को हम लोग डॉटेड लाइन से दिखाते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड क्या है? एक तरह का वीक बॉन्ड है, इसीलिए इसको डॉटेड लाइन से दिखाया जाता है।